प्रेक्टिस देखने के लिए ही दर्शकों से भर गया स्टेडियम भावु को इस रेश नेना ने कही ये बात नमस्कार क्रिकिट प्रेमियो को इंतजार है अब वस्ते इस मार्च का जब क्रिकिट के महाकुम आईपेल की शुरुआत होगी पहला मुकाबला दिगज टीम चनई सूपर किंग्स और रॉयल चैलेंजस बेंगलूर के बीच खेला जाएगा चनई पिछले आईपेल सीजन की चैंपियन है आईपेल का गाज होने में बले ही अभी समय हो पर चनई सूपर किंग्स के फैंस के लिए उनकी शुरुआत हो चुकी है वे अपने खिलाडियों की प्रैक्टिस देखने के लिए इतनी बड़ी संक्या में जूट रही है मानो कोई मैच चल रहा हो सुमबार को सुरेश रहना ने एक तस्वीट ट्वीट की जिसमें यहां खिलाडी में दान पर है तो वही दर्शकों की बड़ी संक्या स्टेडियम में मुझूद है ऐसा लग रहा कि जैसे कोई बड़ा मुकावला मैदान पर खिला जा रहा है रहना ने ट्वीट करते हुए लिखा कि कुछ पल आपके दिल में हमेशा रहते हैं जो भी मेरे पहस है मैं उसके लिए मजूद हूँ चैन नई सूपर किंग्स ने पिछले IPL सीजन में दो साल बाद IPL में वापसी की थी स्पोर्ट फिक्सिंग मामले में टीम पर दो साल का बैन लगाया गया था टीम की वापसी शांदार रही पिछले पूरे सीजन के दुरान टीम ने जबर दस पर दशन किया और तीसरी बार IPL का खिताब अपने नाम रिकॉर्ड किया दोस्तो अगर आपको हमारे ये जानकारी अच्छी लगी तो कमेंट करके बताएं लाइक को शियर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले क्योंकि हम हारोट ऐसी खबरे आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवाद